हेलो स्टूडेंट्स, अब देखते हैं lecture number twenty, unit one, स्थिरवैद्युतिकी, और इंग्लिश में से बोलते हैं Electrostatics. अब इसमें जो टॉपिक है वो है विभव प्रवणता, इसे इंग्लिश में कहते हैं पोटेंशियल ग्रेडियंट। और इसमें अगला छोटा सा टॉपिक आता है जो प्रूफ करने के लिए बोर्ड में आता ही आता है, जिसको कहते हैं विभव प्रवणता तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में संबंध। ये विभव प्रवणता कई बार पेपर में आया हुआ है और ये भी पेपर में आया है कि विभव प्रवणता तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में संबंध क्या है। तो मैंने बताया विभव प्रवणता को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, पोटेंशियल ग्रेडियंट, और क्या है relation between potential gradient and intensity of electric field. तो अब इसको करते हैं। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, ये जो बिंदु ओ है यहाँ पर हम प्लस क्यू आवेश लेते हैं। अब बिंदु ओ से एक्स एक्सिस, ये एक्स एक्सिस माना हमने, एक्स एक्सिस के अलोंग या एक्स एक्सिस के अनुदिश ये बिंदु ए है और ये बिंदु बी है। बिंदु बी पर हमने क्या माना, अल्पधन परीक्षण आवेश क्यू जीरो माना, मतलब small positive charge Q zero माना। अब हमें पता है कि ये क्यू है, ये क्यू जीरो है, दोनों क्या हैं, प्लस चार्ज हैं। तो ये क्या करेंगे, एक दूसरे को रिपेल करेंगे यानी प्रतिकर्षित करेंगे। तो ये आवेश इसको इधर को धक्का देगा और जो फोर्स की डायरेक्शन होगी वो किधर होगी, इधर को होगी। तो जिधर को बल लगेगा उधर को ही तुम्हारा वैद्युत क्षेत्र भी होगा। ये बड़ा आवेश है, ये छोटा आवेश है, तो इसको ये बड़ा आवेश छोटे आवेश को इधर को धक्का देगा। अब ये जो दूरी है ओ से ए की जो दूरी है ये मान ली हमने एक्स है, और ए से बी की जो दूरी है ये मान ली हमने डेल्टा एक्स है। बिंदु ए पे हमने माना पोटेंशियल कितना है, वी है, और बिंदु बी पे क्या हो गया, potential V minus delta V है। अब जो पोटेंशियल है इसका फॉर्मूला हम प्रूव कर चुके हैं, क्या है, one upon four pi epsilon naught Q upon R, ये इसका फॉर्मूला है। यानी इस फॉर्मूले से हमें क्या पता चलता है कि जैसे जैसे डिस्टेंस ज़्यादा होगी तो पोटेंशियल कम होगा, ज़्यादा दूरी पर जो विभव होगा वो कम होगा, कम दूरी पर विभव ज़्यादा होगा। आर का मान ज़्यादा होगा, विभव का मान कम होगा, आर का मान कम होगा, विभव का मान ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर देखें जो ए बिंदु है, ए बिंदु पर एक्स दूरी है, तो एक्स दूरी तो यहाँ पर ए बिंदु पर विभव वी है, यहाँ पे दूरी बढ़ गई एक्स प्लस डेल्टा एक्स हो गई बी पर, तो विभव का मान घट गया, वी माइनस डेल्टा वी हो गया। यानी छोटा सा ही डिस्टेंस हम गए ए से बी के बीच में, तो छोटा सा ही विभव में परिवर्तन यानी पोटेंशियल में चेंज होगा वी माइनस डेल्टा वी, कहाँ पर, बिंदु बी पर। ठीक है, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि वैद्युत क्षेत्र की दिशा में जो विभव का मान होता है, ये वैद्युत क्षेत्र की दिशा है, जो विभव का मान होता है वो क्या होता है, वो घटता जाता है। तो यहाँ से विभव प्रवणता की परिभाषा आई, जो बात मैंने आपको बताई कि वैद्युत क्षेत्र की दिशा में, जो ये वैद्युत क्षेत्र है इसकी दिशा इधर को है, वैद्युत क्षेत्र की दिशा में दूरी के साथ परिवर्तन, ये दूरी बढ़ रही है तो विभव घट रहा है, दूरी के साथ परिवर्तन, दूरी के साथ विभव परिवर्तन की दर को विभव प्रवणता कहते हैं। ठीक है, वैद्युत क्षेत्र की दिशा में दूरी के साथ विभव परिवर्तन की दर को विभव प्रवणता कहते हैं। ये जैसे दूरी बढ़ रही है तो विभव घट रहा है, तो विभव दूरी के साथ जो विभव परिवर्तन हो रहा है इसको कहते हैं विभव परिवर्तन, यानी पोटेंशियल ग्रेडियंट, पोटेंशियल का दूरी के साथ चेंज होना, यानी विभव का दूरी के साथ बदलना, इसको बोलते हैं विभव प्रवणता। इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि विभव प्रवणता क्या हुआ, विभव प्रवणता इक्वल टू विभव में परिवर्तन बटे दूरी में परिवर्तन। ये क्या आ गया, गागर में सागर आ गया। क्या विभव प्रवणता क्या हो गया, विभव में परिवर्तन बटे दूरी में परिवर्तन, और इसी को परिभाषित परिभाषा के रूप में आप लिख सकते हैं। ठीक है, यानी जब इसको लिखते हैं, फॉर्मूला लिखते हैं, तो विभव प्रवणता क्या हुआ, minus delta V X delta V upon delta X, यानी विभव में परिवर्तन कितना हुआ, डेल्टा वी, और दूरी में परिवर्तन कितना है, डेल्टा एक्स। डेल्टा एक्स परिवर्तन होने से दूरी में विभव में कितना परिवर्तन आया, डेल्टा वी आया, तो delta V upon minus delta V upon delta X क्या है, विभव प्रवणता आया। ठीक है, तो क्या आया, विभव प्रवणता क्या आया, minus delta V upon delta X, ये इसका फार्मूला हुआ, यानी विभव परिवर्तन, विभव प्रवणता इक्वल टू विभव में परिवर्तन बटे दूरी में परिवर्तन। तो अब हमें करना है विभव प्रवणता तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में संबंध क्या होता है, ये भी कई बार पेपर में पूछा गया है। तो जो चित्र हमने बनाया था यहाँ पर, ये क्यू था, प्लस का क्यू, ये ए था, ये बी था। तो क्यू जीरो को बी से ए तक ले जाने में हमें जो है इस क्यू जीरो पर देखना है कि कितना बल लग रहा है। क्यू जीरो को बी से ए तक ले जाने में ये देखना है कि क्यू जीरो पर ये जो अल्पधन परीक्षण आवेश है इस पर कितना बल लग रहा है। तो मैंने ये लिखा यहाँ पर कि क्यू जीरो को बी से ए तक डेल्टा एक्स दूरी ले जाने पर क्यू जीरो पर जो बल लगेगा वो कितना लगेगा, एफ इक्वल टू वो लगेगा क्यू जीरो ई। ये फॉर्मूला हमने पढ़ा है पहले कि एफ इक्वल टू क्या था, क्यू जीरो ई होता है। तो कितना बल लगेगा, F equal to Q zero E लगेगा। ठीक है, और जो एफ लग रहा है वो किधर को लग रहा है, वैद्युत क्षेत्र की दिशा में लगता है। वैद्युत क्षेत्र की दिशा कौन सी थी, ये वाली थी। ये इसको इधर को धक्का दे रहा है, फोर्स इधर को लग रहा है, तो वैद्युत क्षेत्र भी इधर को लग रहा है, क्योंकि बल रेखाएं हमारी इधर को निकलेंगे ऐसे, तो ये इधर को लग रहा है एक्स एक्सिस के अनुदिश। ठीक है, तो जो क्यू जीरो था इसको बी से ए तक ले जाने में बाह्यकर्ता को एफ के विरुद्ध कार्य करना पड़ेगा, क्योंकि बल जो लग रहा था हमारा, बल जो लग रहा था वो तो लग रहा है इधर को, और हम ले जा रहे हैं इसको बल के विरुद्ध यहाँ से इधर को ले जा रहे हैं, बी से ए की तरफ बल इधर को लग रहा है, हम इसको बल के विपरीत दिशा में ले जा रहे हैं, बी से ए तक ले जा रहे हैं, और कितने डिस्टेंस ले जा रहे हैं, डेल्टा एक्स ले जा रहे हैं। तो यहाँ हमें क्या करना पड़ेगा, इस बल के विरुद्ध काम करना पड़ेगा। जब इसके विरुद्ध काम करना पड़ेगा तो ये हम छोटा सा ही डिस्टेंस ले जा रहे हैं डेल्टा एक्स, तो छोटा ही काम करना पड़ेगा, डेल्टा डब्लू काम करना पड़ेगा। तो जो कार्य आएगा हमारे पास क्या हो जाएगा, डेल्टा डब्लू इक्वल टू बल गुणा विस्थापन। अब बल कितना है हमारे पास, अभी हमने ऊपर लिखा बल बराबर है क्यू जीरो ई, इस आवेश को ले जा रहे हैं क्यू जीरो को, और विस्थापन कितना है हमारे पास, ये है माइनस डेल्टा एक्स, ये विस्थापन है हमारे पास, ठीक है। तो डेल्टा डब्ल्यू कितना है, बल कितना था एफ और विस्थापन कितना था माइनस डेल्टा एक्स, तो एफ की वैल्यू हमारे पास क्यू जीरो ही है, तो क्यू जीरो ही रख देंगे और माइनस डेल्टा एक्स कर देंगे। तो डेल्टा एक्स माइनस क्यों रखा, क्योंकि बल इधर को लग रहा है और हम उसका उल्टा चल रहे हैं, इसलिए क्या है विस्थापन माइनस में है। तो कार्य कितना हो गया, Q zero E into delta X. Q zero क्या है, बल है, और माइनस डेल्टा एक्स क्या है, ये विस्थापन है। तो अब हम करते हैं जो डेल्टा डब्ल्यू है हमारा, डेल्टा डब्ल्यू को क्यू जीरो से जब डिवाइड करते हैं तो ये आ जाता है क्या, minus E into delta X, ये हमारे पास आ जाता है। और यहाँ हम इसको ब्रैकेट में कर देते हैं, और ये हमारी समीकरण नंबर एक आ गई, ठीक है। अब जो विभवांतर की परिभाषा हमारे पास थी वो क्या थी कि V A minus V B बराबर क्या था, डब्ल्यू अपॉन क्यू जीरो था, ठीक है। अब यहाँ पर हम छोटा सा ही काम कर रहे हैं ना, छोटे से आवाज़ को छोटी सी दूरी में ले जा रहे हैं, तो ये डेल्टा डब्ल्यू लिख लो वहाँ पे, तो V A minus V B बराबर क्या हो जाएगा, डब्ल्यू अपॉन क्यू जीरो। अब वी ए पे जो विभव था ये कितना था, वी था, और इस पे क्या था, वी माइनस डेल्टा वी था, ठीक है। ये मैंने यहाँ चित्र में लिखा भी है, ये वी ए निकाल रहे हैं, V A minus V B, यहाँ पे विभव ज़्यादा है वी है, यहाँ पे वी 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 बी पे क्या है, वी माइनस डेल्टा वी है। ये चित्र बना हुआ है, ये मैं बार बार नहीं बना रहा हूँ। तो यहाँ पर इसे देखेंगे, वी माइनस ये वी है और ये वी ए है, पोटेंशियल एट वी यानी विभव कहाँ पर, ए पर, और ये बी पर विभव वी माइनस डेल्टा वी। जब इसको सॉल्व करते हैं <clears throat> तो क्या आया, वी ए पे, वी ए की जगह कर दिया हमने वी, यहाँ पे पोटेंशियल जो है वी है, वी बी पे पोटेंशियल क्या है, वी माइनस डेल्टा वी है, तो ये आ जाएगा तुम्हारा क्या आ जाएगा, डेल्टा डब्ल्यू बटे क्यू जीरो। और जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या आया, V minus V plus delta V equal to delta W upon Q zero. V से we cancel हो जाएगा, तो हमारे पास आया क्या आया, delta V equal to delta W upon Q zero, ठीक है।
ये हो गई हमारी समीकरण नंबर दो। अब जो समीकरण नंबर एक थी, यहाँ लिखेंगे समीकरण एक व दो से। समीकरण एक व दो से देखेंगे तो समीकरण एक क्या थी हमारे पास, यहाँ पे हमने लिखा था समीकरण एक क्या है, delta W upon Q zero बराबर minus E into delta X, ठीक है। Delta W upon Q zero equal to minus E into delta X, ये थी समीकरण एक, ठीक है। Delta W upon Q zero minus E into delta X, ये समीकरण वन थी। अब समीकरण दो जो है ये भी डेल्टा अपॉन क्यू जीरो है, delta W upon Q zero equal to क्या है, ये है तुम्हारा डेल्टा वी के इक्वल। तो यहाँ से जब हम ई की वैल्यू निकालते हैं इन दोनों से, क्योंकि दोनों ही delta W upon Q zero की वैल्यू, तो इसको ऐसा करके लिख सकते हैं। तो ई की वैल्यू जो हमारे पास आ जाएगी वह क्या आ जाएगी, माइनस डेल्टा वी अपॉन क्या आ जाएगी, डेल्टा एक्स। ये आ जाएगा हमारे पास वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता और विभव प्रवणता में संबंध आ जाएगा equal to minus delta V upon delta X. तो यहाँ से हमें क्या पता चला है, ये क्या चीज़ है, ये विभव प्रवणता है। तो यानी जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है ये क्या होती है, ऋणात्मक विभव प्रवणता के बराबर होती है। यानी वैद्युत क्षेत्र की दिशा में जो होता है ये विभव का मान घटता जाता है, ठीक है। अब ये कहें ऋण चिन्ह क्या दिखाता है, ये ऋण चिन्ह का मतलब है कि ई का जो मान है यानी वैद्युत क्षेत्र जो है, वैद्युत क्षेत्र की दिशा में जो विभव प्रवणता है यानी विभव का जो मान है वो घट रहा है, ठीक है। अब ये माना, अब ये जो हमने प्रूफ किया है equal to minus delta V by delta X, तो यहाँ पे अगर इक्वल टू जीरो है तो यहाँ से देखेंगे ये जीरो रखेंगे तो ये डेल्टा वी क्या आ जाएगा हमारे पास, ये भी हमारे पास जीरो आ जाएगा। जब ये जीरो आ गया तो v equal to क्या आ जाएगा, ये नियतांक आ जाएगा, या ये कहें ये नियत हो जाएगा। यानी अगर हमारे पास वैद्युत क्षेत्र जीरो है तो विभवांतर भी जीरो हो जाएगा, ये जो विभव में परिवर्तन हो रहा है ये भी जीरो हो जाएगा, और ये जीरो हो जाएगा तो वी नियत हो जाएगा, ठीक है। अब यानी इससे क्या पता चला हमें कि यह दूरी पर निर्भर नहीं करता है, ठीक है। कब, जब ई जीरो होगा तब ये जीरो हो जाएगा, ठीक है, ये नियत हो जाएगा, डेल्टा वी जीरो हो जाएगा और वी नियत हो जाएगा। अब मात्रक देखें इसका, तो मात्रक क्या हो जाएगा, ई जो होता है तुम्हारा क्या हो जाएगा, ई हो गया एफ बटे क्यू भी होता है ई का फार्मूला, और minus delta V by delta X अभी हमने निकाला, तो ये क्या आ गया, न्यूटन बटे कुलाम्ब आ गया, यानी एक न्यूटन बटे कुलाम्ब इक्वल टू ये आया एक वोल्ट बटे मीटर, ठीक है। तो ये इसकी यूनिट हो गई, या कहें इसकी इकाई हो गई, या मात्रक हो गया। ये क्या हो गया, एक न्यूटन बटे कुलाम इक्वल टू एक वोल्ट बटे मीटर। ये एक नंबर में भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक न्यूटन बटे कुलाम किसके बराबर होता है, ठीक है। ऑप्शन दे देंगे तीन चार, तो उसके हिसाब से पूछा जाता है। या एक वोल्ट बटे मीटर किसके बराबर होता है, ठीक है। या जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, इसकी इकाई कौन सी होती है, ठीक है। ये दे दी, ये दे दी, अब ये दे दी, या कुछ और दे दी, या इस तरह से दो तीन ऑप्शन दे दिया, तीन चार ऑप्शन दे दिया, तो उसके हिसाब से पूछ लेता है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने क्या किया, धातु की दो प्लेटें लिए हैं। अब ये है कि यदि धातु की जो प्लेटें हैं, एक पे धनावेश है, एक पे ऋणावेश है, ये प्लेटें बहुत लंबी हैं और इनके बीच की दूरी कम है, तो प्लेटों के बीच का जो स्थान है, ये जो प्लेटों के बीच का जो स्थान है, यहाँ पे क्या होगा, वैद्युत क्षेत्र एक समान होगा और वैद्युत क्षेत्र जो होगा वो धन प्लेट से ऋण प्लेट की ओर को होगा, यहाँ से इधर को होगा। जो वैद्युत क्षेत्र होगा इधर से इधर को होगा। क्यों होगा? क्योंकि यहाँ पे अगर मान लिया हमने अल्प धन परीक्षण आवेश क्यू जीरो रख दिया, ये ऐसे क्यू जीरो जब रख देंगे तो क्या करेगा, ये धन प्लेट तो इसको इधर को धक्का देगी और ये ऋण प्लेट इसको इधर को खींचेगी। तो जो हमारा नेट फील्ड हुआ, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड हुआ या वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता हुई, जिधर को बल लग रहा है उधर को ही वैद्युत क्षेत्र होगा, ये भी इसको इधर को धक्का दे रहा है, ये इसको इधर को खींच रहा है, तो टोटल जो वैद्युत क्षेत्र हुआ वो किधर को हुआ, इधर को हुआ। तो यानी धन प्लेट से ऋण प्लेट की ओर को हमारा वैद्युत क्षेत्र होगा, ठीक है। अब ये कहें कि यदि जो है ये जो प्लेट ये वाली है, इसका विभव वी वन है, इसका विभव वी टू है, तो जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी वो क्या होगी, ई इक्वल टू वो क्या होगी, V one minus V two upon D होगी, और ये है वोल्ट और ये मीटर, तो किसमें आ जाएगा, वोल्ट बटे मीटर में ये आ जाएगा, ठीक है। तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या आएगी, जब धातु की दो समांतर प्लेटें लेंगे तो क्या आ जाएगी, equal to V one minus V two upon D, volt प्रति मीटर। Thank you.